हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study our life में। तो अभी जो हमारा eduteria का करंट अफेयर का बुक चल रहा है टॉपिक वाइज, उसी में आज हम एक टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। वो टॉपिक हमारा होगा आपके एग्जाम के लिए बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण, वो है पद्मपुरस्कार से संबंधित। अगर आप पद्मपुरस्कार को कंप्लीट करते हैं तो एक प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिल ही जाएगा। तो चलिए इसे हम बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पद्मपुरस्कार के कुछ बेसिक जानकारी को देखते हैं जो सर ने यहाँ पे मेंशन किया है, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले देखिए कि पहली बार जो है पद्मपुरस्कार कब दिया गया था। तो पहली बार पद्मपुरस्कार जो दिया गया था 1954 में, यानी उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। और 2022 में कुल 128 व्यक्ति को पद्मपुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और यह जो है गणतंत्र दिवस के अवसर पर इनका नाम घोषणा किया गया था 128 व्यक्ति को, जिसमें पद्म विभूषण पाने वाले चार व्यक्ति हैं, यानी पद्म विभूषण चार व्यक्ति को दिया गया, पद्म भूषण सत्रह व्यक्ति को दिया गया और पद्मश्री जो है 107 व्यक्ति को दिया गया, जिनमें से चौंतीस महिलाएं हैं, दस विदेशी या फिर एनआरआई हैं और तेरह व्यक्ति को मरणोपरांत दिया गया है। तो आज इसमें हम 2022 और 2021 दोनों में जो मिले हैं पद्म विभूषण और पद्म भूषण, इस सभी को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 2021 का ही देख लेते हैं, फिर 2022 का देखते हैं। 2021 में सात व्यक्ति को दिया गया था पद्म भूषण, जिसमें शिंजो आबे थे जो जापान के पूर्व पीएम थे, उन्हें लोक मामले के लिए दिया गया। उसके बाद पी एस बाला सुब्रमण्यम, इन्हें मरणोपरांत कला के क्षेत्र में दिया गया। डॉक्टर बेल्ले मोनप्पा हेंगरे, इन्हें मेडिसिन के क्षेत्र में दिया गया। नरिंदर सिंह कपानी, इन्हें भी मरणोपरांत विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में पद्म विभूषण दिया गया 2021 में। मौलाना वहीउद्दीन खान, इन्हें अन्य आध्यात्मिकता के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया। बीवी लाल को अन्य आर्कियोलॉजी के क्षेत्र में दिया गया और सुदर्शन साहू को कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया। तो ये तो वो सात व्यक्ति थे जिन्हें 2021 में दिया गया। अब चार व्यक्ति का नाम और याद करते हैं जिन्हें 2022 के लिए दिया गया। प्रभा अत्रे, इन्हें कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया। राधा श्याम खेमका, इनको मरणोपरांत साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत सिविल सेवा के क्षेत्र में दिया गया। बिपिन रावत सीडीएस सभी लोगों को याद होगा। उसके बाद कल्याण सिंह, कल्याण सिंह को मरणोपरांत सार्वजनिक मामले के लिए पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया। तो 2021 और 2022 में जो भी व्यक्तियों को पद्म विभूषण दिया गया उस सभी को हमने देखा। अब 2021 और 2022 में पद्म भूषण पाने वाले व्यक्ति को देखते हैं। दो हज़ार 21 में 10 लोगों को पद्म विभूषण दिया गया था। पहले उनका नाम देखते हैं। 2021 में पद्म भूषण पाने वाले व्यक्ति में कृष्णन नैयर, शांता कुमारी चित्रा, इन्हें कला के क्षेत्र में दिया गया था 2021 का पुरस्कार। तरुण गोगोई को मरणोपरांत लोक मामले के लिए पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया था। चंद्रशेखर कंबार, इन्हें साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में चंद्रशेखर कंबार को दिया गया था पद्म विभूषण 2021। सुमित्रा महाजन को लोक मामले के लिए पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया था। नृपेंद्र मिश्रा, इन्हें लोक लोक सेवा के लिए पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया था। रामविलास पासवान को मरणोपरांत लोक मामले के लिए पद्म भूषण 2021 से सम्मानित किया गया था। उसके बाद आ जाइए केशु भाई पटेल, इन्हें भी मरणोपरांत लोक मामले के लिए दिया गया था 2021 का पद्म भूषण पुरस्कार। कल्बे सादिक, इन्हें भी मरने उपरांत अन्य अध्यात्मवाद के रूप में दिया गया था। रजनीकांत देवीदास सराफ को व्यापार एवं उद्योग के क्षेत्र में दिया गया था और तरलोचन सिंह लोक मामले के लिए इन्हें 2021 का पद्म विभूषण दिया, सॉरी पद्म भूषण दिया गया था। अब देखते हैं 2022 में पाने वाले पुरस्कार जो हैं पद्म विभूषण वाले व्यक्ति, इन्हें देखते हैं। टोटल 17 लोग हैं जिन्हें पद्म भूषण दिया गया। सबसे पहले गुलाम नबी आज़ाद, इन्हें पब्लिक अफेयर्स के लिए पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। विक्टर बनर्जी को कला के क्षेत्र में पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। गुरमीत बाबा, इन्हें मरणोपरांत कला के क्षेत्र में पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। बुद्धदेव भट्टाचार्य, इन्हें सार्वजनिक मामले के लिए पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। नटराजन चंद्रशेखर, इन्हें व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया। कृष्ण एला और सुचित्रा एला दोनों को व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में पद्म भूषण 2022 दिया गया। मधु जाफरी को अन्य के क्षेत्र में, देवेंद्र झाझड़िया को खेल के क्षेत्र में पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। रशीद खान को कला के क्षेत्र में दिया गया है 2022 का पुरस्कार। राजीव महर्षि को सिविल राजीव महर्षि को सिविल सेवा के क्षेत्र में पद्म भूषण अवार्ड दिया गया 2022 का। उसके बाद सत्यनारायण नडेला को उद्योग और व्यापार के क्षेत्र में दिया गया। सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ जो हैं उन्हें उद्योग और व्यापार के क्षेत्र में पद्म भूषण 2022 पुरस्कार दिया गया। साइरस पूनावाला को उद्योग और व्यापार के क्षेत्र में इन्हें पद्म भूषण दिया गया। संजय राजाराम को मरणोपरांत विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब है सुश्री प्रतिभा राय, इन्हें साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया। स्वामी सच्चिदानंद को साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया। वशिष्ठ त्रिपाठी, इन्हें भी साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में जो है ये पुरस्कार पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। तो ये कुछ व्यक्ति थे जिनका नाम हमने देखा जो पद्म विभूषण और पद्म भूषण पाने वाले व्यक्ति थे। अब 2021 और 2022 में कुछ इंपॉर्टेंट नाम को याद करेंगे जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो सबसे पहले 2021 में जो पद्मश्री पाने वाले व्यक्ति थे, टोटल 102 व्यक्ति, उसमें से कुछ का नाम हम याद करेंगे जो नाम आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले देखिए गुलफाम अहमद, ये कहाँ से थे? उत्तर प्रदेश से। जगदीश चौधरी को मरणोपरांत दिया गया और ये भी उत्तर प्रदेश से थे। चुटनी देवी झारखंड से थी, जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था। दुलारी देवी बिहार से थी। रामचंद्र मांझी बिहार से। अशोक कुमार साहू उत्तर प्रदेश से थे। राम यत्न शुक्ला उत्तर प्रदेश से थे। दिलीप कुमार बिहार से थे। चंद्रशेखर सिंह उत्तर प्रदेश से थे। सुधा हरि नारायण सिंह उत्तर प्रदेश से। मृदुला सिन्हा को मरणोपरांत दिया गया था, जो बिहार से थे। फादर वालेश को मरणोपरांत दिया गया था, स्पेन के थे। उषा यादव को दिया गया, उत्तर प्रदेश से थी। और मजम्मा जोगती, ये जो थी एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति, ट्रांसजेंडर है, जिन्हें कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया 2021 में। उसके बाद इधर देखिए 2022 में पाने वाले टोटल 107 व्यक्ति हैं, लेकिन इसमें से कुछ ही नाम को हम याद करेंगे। प्रोफेसर नजमा अख्तर जो दिल्ली से हैं, सुमित अंतिल हरियाणा से खेल से संबंधित व्यक्ति हैं सुमित अंतिल, प्रमोद भगत उड़ीसा से हैं, आचार्य चंदनाजी बिहार से हैं, नीरज चोपड़ा हरियाणा से खेल से संबंधित, शैवाल गुप्ता को मरणोपरांत दिया गया जो बिहार से हैं, पद्मश्री पुरस्कार पाने वाले, वंदना कटारिया उत्तराखंड की है, अवनी लेखरा राजस्थान की है, सोनू निगम महाराष्ट्र के हैं, स्वामी शिवानंद यूपी से हैं, शिवनाथ मिश्रा यूपी से हैं, शीशराम यूपी से हैं, सेठ पाल सिंह ये भी यूपी से हैं, विद्या बिंदु सिंह यूपी से, अंजय कुमार सोनकर ये भी यूपी से हैं और डॉक्टर कमलाकर त्रिपाठी ये भी यूपी से हैं। तो ये 2022 में पद्मश्री पुरस्कार पाने वाले कुछ व्यक्तियों का नाम था। तो शायद आप लोगों को अभी तक इसमें से कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में हम प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन और 2021-22 में जो भी सम्मेलन हुआ है उसे देखेंगे। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ जो हमारा प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन होने वाला है।